साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां पर पहुंच चुके हैं और कई केंद्रीय मंत्री भी उनके साथ मौजूद हैं। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर उनके साथ मौजूद हैं और प्रधानमंत्री मुलाकात कर रहे हैं उनकी हौसला अफजाई के लिए। और जो एशियाई पैरा गेम्स में खिलाड़ियों के उत्कृष्ट प्रदर्शन पर प्रधानमंत्री उन्हें बधाई देने के लिए वहां पहुंचे हैं। प्रधानमंत्री उनसे बातचीत कर रहे हैं और ये दृश्य आप देख रहे हैं जिनमें प्रधानमंत्री पैरा एथलीटों के साथ बातचीत करते हुए और उनके साथ संवाद भी करते हुए को संबोधित भी करेंगे। तो अपने आप में ये बेहद खास पल हो जाते हैं जब प्रधानमंत्री स्वयं इन खिलाड़ियों से मुलाकात कर रहे हैं, उनसे बातचीत कर रहे हैं और ये संवाद इन खिलाड़ियों की ये मुलाकात और बात करते हुए बेहद आत्मीयतापूर्ण ये क्षण दिखाई दे रहे हैं जब अपने अनुभव ये खिलाड़ी प्रधानमंत्री के साथ साझा कर रहे हैं और प्रधानमंत्री भी पूरी रुचि के साथ उनसे बातचीत कर रहे हैं।
के साथ के।
और ये जो संवाद है ये अपने आप में बेहद अहम हो जाता है जब प्रतिभाओं को प्रोत्साहन मिलता है और जो उपलब्धि उन्होंने हासिल की है उसे एक बड़ी सराहना मिलती है। तो अपने आप भविष्य के लिए जो मनोबल बढ़ता है, प्रधानमंत्री खिलाड़ियों के उसी मनोबल को बढ़ाते हुए उनसे बातचीत करते हुए एक परिवार के बड़े सदस्य की तरह प्रधानमंत्री मिल रहे हैं पैरा एथलीटों के साथ, उनसे बातचीत कर रहे हैं। प्रधानमंत्री अपना संबोधन भी देंगे। अपने आप में ये जो पैरा एथलीटों की एक बड़ी उपलब्धि है उसे एक एथलीट्स जो हैं वो शामिल हैं, उनके कोच जो हैं वो मौजूद हैं, पैरालंपिक कमेटी के ऑफिशियल्स वहां पर मौजूद हैं और इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के मेंबर्स, इसके साथ ही नेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन के अधिकारी, मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स और स्पोर्ट्स के अधिकारी भी वहां पर मौजूद हैं। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है प्रधानमंत्री की जो स्नेहिल वार्तालाप है इन खिलाड़ियों के साथ, प्रधानमंत्री का जो संवाद है, जो विचारों का आदान प्रदान है, वो उनके हौसले को मजबूत करता हुआ, उनके आत्मविश्वास को एक नया आधार देता हुआ ये क्षण कह सकते हैं कि अद्वितीय है इस पूरे मामले में। प्रधानमंत्री मुलाकात करते हुए पैरा एथलीट दल से, जो अपने आप में काफी महत्वपूर्ण हो जाता है जब हम हौसला अफजाई की बात करते हैं, जब हम उनकी उपलब्धियों की सराहना की बात करते हैं और इसके साथ ही भविष्य में और ज्यादा आगे बढ़ने की बात करते हैं, उनसे उनके बारे में जानते हैं और संभवतः कई अन्य चीजें प्रधानमंत्री स्वयं उनसे साझा करते हैं, तो ये उत्साह और ये क्षमता अपने आप में बढ़ जाती है।
तो प्रधानमंत्री उनसे मिल रहे हैं, न केवल उन्हें शुभकामनाएं देने के लिए बल्कि उनके और उनके सामने प्रतियोगिताएं आएंगी, जो और उनके सामने नए चैलेंजेस आएंगे, उनसे जूझने के लिए एक मजबूत इच्छा शक्ति को आधार देने के लिए खिलाड़ियों के प्रति किस तरह से सकारात्मक रुख में बदलाव ला रहा है, प्रतिभाओं को प्रोत्साहन दिया जा रहा है, प्रतिभाओं को मंच के साथ साथ जब वो जीत कर आते हैं उनकी उपलब्धि पर उन्हें सम्मान दिया जा रहा है, उन्हें सम्मानित भी किया जाता है, जिससे कि देश भर में जो और प्रतिभाएं हैं वो भी प्रेरणा लें, वो भी आगे बढ़ें और एक विश्वास कायम हो कि सरकार उनके साथ खड़ी है, प्रधानमंत्री मोदी स्वयं उनके साथ खड़े हैं, एक मजबूत आधार बनकर। मंच से वंचित ना रहे, अगर आना चाहते हैं युवा तो वो आएं, प्रत्येक क्षेत्र से आगे बढ़ें और उपलब्धियां हासिल करें। और जब उपलब्धि हासिल करके ये दल इस तरह से आते हैं तो प्रधानमंत्री का प्रोत्साहन उन्हें मिलता है, प्रधानमंत्री स्वयं उनसे मिलते हैं।
भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री परम आदरणीय नरेंद्र मोदी जी, जनजातीय कार्य मंत्री आदरणीय अर्जुन मुंडा जी, गृह राज्य मंत्री, खेल राज्य मंत्री भाई Nisith Pramanik ji, Paralympic committee of India की अध्यक्ष दीपा मलिक जी, उपस्थित सभी खेल संघों के पदाधिकारी, सभी कोचेस और मेरे प्रिय पदक वीरों, खिलाड़ियों और मीडिया से आए हुए मेरे प्रिय मित्रों, जिन्होंने देश में खेलों को एक नया आयाम दिया, एक नया सोच कि खेलोगे तो खिलोगे, इसी भावना से खेलों को आगे बढ़ाया और खेलों की सुविधाओं को नई ऊंचाइयों पर पहुंचाया। ऐसे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का मैं आप सबकी ओर से बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करता हूं। माननीय प्रधानमंत्री जी, एक समय ऐसा था कि खिलाड़ी खेलों की सुविधाओं के लिए तरसते थे, प्रतिभा तो थी, सुविधाएं नहीं थी। आपने प्रतिभाओं को सुविधाएं देकर आज इतने मेडल जीतने के लायक बनाया है कि इन्होंने अपनी प्रतिभा चीन में दिखाई और वहां पर कई मंच, कई पोडियम तो ऐसे थे जहां केवल भारत ही दिखता था।
इससे बड़ी खुशी की भारत के लिए बात क्या हो सकती है? 2010, 2014, 2018 में मिलाकर जितने मेडल आए थे, आपने भी 111 करके दिखा दिया कि 3 के बराबर आप एक थे। और इसी तरह से माननीय प्रधानमंत्री जी पिछले 2 वर्षों में Tokyo Olympics, Paralympics, Deaf Olympics, Special Olympics से लेकर Thomas Cup, Commonwealth Games, Asian Games में भी 100 पार और अब पैरा में भी 100 पार 111 करने का कीर्तिमान हुआ है। ये आज तक के सबसे ज्यादा मेडल हमने 2 सालों में जीते हैं। और एक ऐसा अनुभव मैं साथियों आप सबसे कहना चाहता हूं, प्रधानमंत्री जी के भाषण में एक एक बात पकड़ने वाली होती। जैसे इन्होंने शुरू में कहा था विकलांग नहीं दिव्यांग, डिसेबल नहीं स्पेशली एबल्ड। ये केवल शब्द का बदल नहीं है, ये सोच बदलने की बात है। आप किस नजरिए से देखते हो। प्रधानमंत्री जी ने खेलों के प्रति सोच बदली, दिव्यांग जनों को भी अवसर दिया, आप कहीं पीछे नहीं रहे। अगर एशियन गेम्स में 107 तो आप 111 मेडल लेकर आए हो। मैं बहुत समय नहीं लूंगा, मैं केवल एक बात कहकर अपनी बात समाप्त कर रहा हूं। आप में से बहुत सारे लोग भावुक भी थे, बहुत सारे लोग खुश भी थे, लेकिन साथियों 17 साल पार्लियामेंट में रहते हुए 22-23 सालों से मैं खेलों से जुड़ा हूं। मैंने कभी देश के किसी प्रधानमंत्री को इतना अपना समय खेल और खिलाड़ियों के लिए देता नहीं देखा है जो माननीय प्रधानमंत्री जी देते हैं। ये इतना अपनापन की एक एक खिलाड़ी के पास जाकर उसकी बात सुनना और वापस जाके मीटिंग बुलाकर कहना कि ये कर दो। माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा था ease of doing business, ease of living हो, तो सर हमने आपके कहने पर अब खिलाड़ी को किसी दफ्तर का चक्कर नहीं काटना पड़ता, ऑनलाइन एप्लीकेशन करके इनके खाते में पैसा और अवार्ड चले जाता है, पैसा भी खाते में, एप्लीकेशन भी ऑनलाइन। और इस बार तो सर जैसा आपने कहा तो एशियन गेम्स में और पैरा गेम्स में दोनों में ही हमने अब खिलाड़ियों को भरने की भी जरूरत नहीं, सीधा इनके खाते में पैसा, जैसा आपका निर्देश है, सबको पैसा इनके खाते में चला जाएगा। इतना ही कहता हूं, एक बार फिर आप सभी पदक वीरों को हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत बधाई।